है कि हलो सुर्टे एंड बुड मॉर्णी ऑलो दो आज हम वे के चेप्टर पढ़ने जा रहे हैं उससे पहले हम आपसे एक प्रस्न करेंगे उस प्रस्न के आंशा आपको देना है तो देखिए सबसे पहले आपको अपने एक मन पसंद फिल्म का नाम बताने और वो पसंद आप यह सब आपको बताने है तो देखिए आप जूखी वीडियो में हम क्लास दे रहे हैं इसलिए आपको हम सबसे पहले एक फिलिंग का नाम बताती हैं देखिए यह है सबसे पहले फिल्म का है 1950 से सत्तर बढ़े हैं मदर इंडिया की फिल्म का नाम है और यह क्या कि 1957 के बढ़े हैं तो यह हम ने बताए 50 से सत्तर के इसकी यह उन्ने सो संतर अब देखिए इसे फिल्म का विसे क्या था यह कैसी फिल्म थी एक महिला एक महिला के साहस की साहस वा साहस वा साहस वा संधुस्पाद अब यह इसमें फिल्मों के कलाका नर्व की सुनित दर फिर इसी में एक देखिए आप में मुगल ए आजब प्रियुप पर आधारी थी इसने दिवित कुमार और मधुबाला थी यह ना अब सेमसिमम सुन्दरा एक फिल्म का नाम है 1978 में 1978 में यह फिल्म बादी थी यह सच्चे सुन्दरे पर आधारी थी है इसमें ससीकापूर और जीनत अमान है अब उसके बात एक यह उनिस सो इंक्यावे से 2005 यह समय की फिल्म जो है आपको जानने होगे सबसे पहले थी इसमें चमतकार उन्हीं सो ब्यांबे में है यह जानी चमतकार पर आधारी थी साहुप खान उर्विला मांदोड कर अउसके बाद फिर देखी 2000 में फिल्म बनी फिर भी दिल है हिंदुस्तान है सामजिक समस्य पर आधारित इसमें साहुप खान और जुप जाला तो यह जो फिल्म है कब बनी है समय क्या था खिल्मों के न्याम क्या थे खिल्मों का विश्य क्या था किस पर आधारित थी कोई फिल्म से हमें कोई ने कोई सिक्षा मिलती है जैसे कोई खेल पर आधारित होती है कोई एक् सब्सक्राइब काम को संभव बनाने वाली कारे पर आधर नमाज उतनी सिद्धिकी राधी का आप पे इसकी कलाकार है अब देखें हम फिल्म क्यों देखते हैं मनोरजन के लिए या बोलती मसंदिदा कलाकार के लिए पिर किस उद्धे से देखते हैं हम ताकि उसका उद्धे समझाएगे किसी विशिष्ट चरित्र के कारान या मनोरजन सामाजिक आर्थिक सामस्याओं को सुझागर किया जाता है कि क्या फिल्म और समाज का कुम रिस्ता है मनोरजन का उसमाज की स्वलूब को प्रस्तुद करने वाला दर्पार या फिर पुराले फिल्मे में सयंत परिवार का दिखाई जाने वे दाधा दाधी ममी पापा चाचाचा चाजी सब रहते हैं तो उससे हमको सीख मिलती है कि हमें भी मिल जूल का रहना चारी है हमें मिजब की आज कर गया है सिर्फ मम्मी बापा और बच्चे फिर रहते हैं एकल परिवार बताया गया है इन सब कारणों के कारण को क्या करना था है फिल्म देखना जरूरी जाता है तो आज जो हमको इसको बताने का एक उद्दे से यही का कि आज जो हम चेप्टर पढ़ाने जा रहे है उसका नाम है जात्य सिनेमा के पीता मुह दादर साहिक फालती है है ना देविका रांजवार बता गया है लाचके फिल्म तो आपने पसंद्दा फिल्म पहुन थी और आप अपने पसंद्दा अभी नित्रियन इक रिफ्त बता सकते हैं अगर आगे देखिञीस है तो उसके क्यों पर क्लागार कौन तो क्यूं प्रकशन हो आज चेप्टर पढ़ने जा रहे हैं इसलिए हमको यह जानना बहुत जरू होता है तो चलिए हम पढ़ते हैं चल्चित्र यानि ही होता है सिनेमा चल्चित्र की मतलब क्या होता है सिनेमा से सभी परिचित में आप बहुत चारोल धांसा में से फिल्म भी कहा जाता है इसको आप लोग अंडर्लाइन करें ना सिनेमा चलचित्र यह इसे कोई व्यक्ति होगा जिसमें कोई चलचित्र कि फिल्म नहीं देख भारत पिल्म का इतिहार जादा पुराणा नहीं है कि यह सिदेगे संदेघ के प्रत्यव्चेतर प्रभावित किया चाहे जीवन सही हो फैसन हो साहिति हो या परफर हो आपको पत्र है भारत में सिनेमा की सुर्वार किस नेगी उन्हें किन संदेचों का सामना करना पड़ा इस लेख में हम आपसे उनका परिच्छे करवाइए कि तो देखिए आगे देखते हैं भारत में चल्जित्र का पिता नहीं करेंगे उनका पूरा नाम धुंदी राज गोविन फाल के था यह में अंदर से गया सकती उन्होंने फिल्म का निर्मान निर्देशत पढ़ कफा लेखन आदी विभिन छेत्रों में अपना योगदान दिया उनका जन्म 30 अप्रेड 1870 मतलब कि 1870 को नासित के लिकर्ड द्रैंबेगेश्वर नामा की स्थान पर हुआ यह पूरा पैरवडा आयांकि इसमें से कोई भी कोच्चा दे सकता है आप देखे आगे उनके पिता संस्कत के प्रकांड विदान प्रकांड याने विसर्द विसाल और विस्कृत और बंबाई के मुंबई के बड़ोता भवन में अपनी कला का ज्यान बढ़ाया कुछ समय आजी मुझा के लिए उन्होंने फोटोग्राफी का काम किया फोटोग्राफी यह निकी छाया चित्र तस्वीर खीजना है ना उन्हें यह काम बीज में ही छोड़ना पड़ा पेदना पर आपकरा 56 है नियुक्त आपणी के सीख्स है ठीक है ना देखिकी जिउख्यों की प्लेग होने से उनकी पत्नीарी का दिषान द्हान हेत्या है कुछ दिनोंब दाति पुरातं पसाय सरेचंग विभाग में मांचतरकार बन बेंडे थे नसकी झोड़नी पड़ी थे छिato प्रिंटिंग प्रेस पुला उन्होंने एक मासित पत्रिका का प्रकाशन भी किया इसी दौरान उन्हें इसमसी के जीवत पर बना एक चल्चित्र देखा उन्हें चल्चित्र ने इसमसी की स्थान पर भारती महापूर्ष दिखाए देने लगे चल्चित्र देखने के बार उन में लिखा है पुरा पर तो बहु गिधा है जिसके अंदरगर एतियासिक साक्षियों और वस्पूरों का अध्यर करके अज्याद इत्यास का पता लगाया जाता है ना यह पुरा तरगर यह मीनिंग में आपको लिखना है जितनी कठी मीनिंग आई है अब यहांपा सेक्र में देखिये इसा मसी को इसु या जीजस भी कहा जाता है यह इसाइध हर्म के प्रवर्तक थे यानि की जन्म दाता थे इनका उद्देश बाइबिल इनका उद्देश और जीवन परिचे बा आना जाता है बाइबिल को इसाइध हर्म में वही स्थान प्राप्त है जो इस थान हिंदूओं के लिए गीता मुस्लिमों के लिए कुरान और सिख्वों के लिए गुरु ग्रंत साहब का है अब देखिये अगला बैरगा वे चल्चित निर्मार का तक्निकी ज्ञान और वाइस को पत्रिका के संपादा सेचे हैफवर्ट ने डंदर्वर्ट को फिल्म निर्मान को करण खरीदे में माईधास किया और यथा संभा मदर की वहां 1912 में वापा सातरों ने अपनी फिल्म कंपनी फार्की फिल्म की स्थापना की दादा सहाब खालके ने सबसे पहल जो यलो बना उसमने की राजय प्रिश्चन को सत्यवादी कहा जाता है वे जो कहा देते थे उसका पालन अवस्य करते थी मात्मा गाधी पर भी इनकी जीवन का गहरास्यत प्रभावबड़ा आप इनकी जीवनी अवस्य पढ़े इसके लिए आप इंटरनेट या पुस्तका आप देखिए यह भूख फिल्म भूख मतलब कोंगी जो बोल नहीं सकते और देश की पहली फिल्म पीचर फिल्म थी इस पर उस समय कुल 15,000 रुपए खर्च हुए थी और अब तो 15,15,15,15,15,15 करोड की भी बनती है जो एक बड़ी रकम थी इसका प्रदर्शन 3 माई 1913 को बंबई के कोरोनेशन थीटर में हुआ थीटर मतला कि जो जहां पर फिल्म देखी जाते हैं उन्होंने सिनेमा घर बोते हैं इसको हाल हना उन्होंने 20 वर्सों में कुल 95 यानिकी 15 फिल्म और 26 लगु लगु मतलब छोटी फिल्म 26 लगु फिल्म बनाए उनकी फिल्म भसमा जो मुईनी है उसमें उन कलाकारों के नाम कमला गोखले और दुर्बा गोखले था यह अंदरमाइन करें लिया हूँ दोनों माबेड़ी थी और नाट कंपनी में काम करती थी अगला परक्रफ देखिए दादा समय फाल के कि सफलता से कुछ व्यवसाई व्यवसाई यानि ब 122 फिल्म बनाए उनकी अंति फिल्म सेतु बंधन थी जो 1932 में प्रदर्शित थी उन्होंने एक मात्र बोलती फिल्म गंगा उतरा मताई यानिकी पहले मतलब मूख फिल्म बनाई जाता थी इसमें बोला नहीं जाता था सिर्फ चित्र दिखाए जाता थे खिए बार मोलती फिल्म बनाए उसका नाम था गंगा उतरा आगे के तरह देखिए दादस्ता फालकी ने चल्चित्रों में विज्जेश प्रभाव स्पेशल एफेक्ट का रचनात्मा प्रयोग किया यह एक कांती का रिपहल थी इससे चल्चित्र जाला आकरशक बनने लगे मतलब की फिल्म अच्छी आकशक दिखाए दिए लिए अपने 25 वर्जों के यादगार सफर्मों ने हरिस्चन, सत्यवान साविप्री, लंका देर, स्रीच्रस्न, जल्ब, कालिया मर्दन, कंसवद, सकुंतला, सत्तुकारा और भक्त सुदामा संहीन अनेख यादगार फिल्में बनाएं यहाँ यहाँ बात जानना दिल्चस्थ है कि जब दादा श्राय खालके में भारत की पहले फीचर फिल्म बनाने की तयार की, तो फिल्म की नाइखा उनके लिए एक गंभीर समस्या बन रही उनकी इच्छती की फिल्म हरिस्चन में तारा मती की घुमी का कोई महिडा की करे, तारा मती राजा हरिस्चन की को थी? पत्मि इसके लिए उन्होंने नाटर मंडी से जूरी कई अभी नेत्रियों से बात की लेकिन आस्चिर की बात यह रहे की कोई भी अभी नेत्रियों के लिए तयार नहीं की यहां तक कि उन्होंने अभी देद्री की खोज के लिए विग्यापतु कटवाए लेकिन कोई लाग नहीं हुआ, हारकर उन्होंने ठैसला किया कि तारा मती की भूली का किसी पुरुष से भी कराई जाए। तो तुम अपनी मूचे साथ कराकर आए। दादा की बात सुनकर रसुया चौप गया। उसने जवाब दिया मूचे कैसे साथ कर सकता हूं। मूचे तो मर्द मराठा किसान है। दादा ने उसे समझाया भला मूच वाली तारा मती कैसे हो सकती है। वह तो नारी है और नारी की भी भला मुच्छ होती है मुच्छू का क्या सूटिंग के बाद फिर रख लेना समझाने के बाद रस्मिय तयार हुआ और भारत की पहले फिल्म का हिरोई बना उसका नाम था सालीं की यह गंदलाइं करें गया उसके बाद एक लाग परहरा भारती सिनेमा में फालकी की अभु देखने योगदान के लिए सूचना और प्रसाना मंत्रालेग्वारा प्रतिवर्श दिया जाता है यह भारती सिनेमा जगत में सबसे प्रदिश्टिक पुरुषकार माना जाता है इस पुरुषकार के तहर दो लाग रुपे किरासी और स्वन कमल दिया जाता है पहना दाद करकी चित्र है और उसकी जो इस चेप्टर की लेखी का है वो कौन है देविकरानी का जीवन परिचर हम कल पढ़ेंगे आज आपको इस चेप्टर को फिर से एक बार पढ़ना है और जितने भी कठी मेनिंग आईए उसको आपको पौपी में नोट करनें तो आज की कप्छा म करने आपको इस समाथ करें यह बादी आद्ण